ये है इडिया की सब्सक्ते पहली फिल्म राजा हरीस जंदर में 1913 में रिलीज होने वाली 40 मिनिट की एक साइलेंट फिल्म थी इसे बनाने में कुल 6 माईने सा 27 दिन लगे थे एन फ़न फैक्ट इस मुवी को तुम कभी नहीं देख सकते हो तुकि इसकी जो एक्ष्वल रिलेवर्ग हो चुकी है इस फिल्म को बनाया था फादर ओफ इंडियन सिनमा कादा साहिब फालके ने और प्री 1911 में देखने के बाद फालके ने डिसाइड किया कि वो भी कुछ इंडियन लेजेंड के उपर बनाएंगे इसी एडिये को साथ लेकर वो फिल्म मेकिंग सीखने लेंडन गया वापस आती इफालके फिल्म कंपनी खोली और फाइनली तीन माई उनी 113 में इस फिल्म को रिलीज कर दिया और ये कहलाई इंडिया की सबसे पहली फुल लेंज फीचर फ्लेग की इससे करीब एक साल पहले 18 माई 1912 में श्रीप पुंदलिक नाम की एक फिल्म रिलीज हुई थी इसे दादा साहर तोर्ने ने बनाया था कुछ इस्टोडियन्स का मानना है कि श्रीप पुंदलिक इंडिया की पहली फिल्म थी बढ़ यह बहुत डिबेटेबल टॉपिक है युकि यह फिल्म बस रिकॉर्डिंग थी एक पॉपिलर फ्लेग की इसे इंडिया में तो बनाया गया था बढ़ इसकी प्रोसेसिंग लंडन में की गई थी इवेर इसे टैमरा मैन मी फिरंग था और इसी कारण से यह फ्रिस्टीजियस टाइटल दावसां फालकून की फिल्म था